हेलो फ्रेंड्स, मैं chef H R Khan, welcome to my creative khana. आज आपके सामने मैं लाया हूँ इंडियन कुजिन का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट spices है वो garam masala. कई masala को मिक्स करके एक garam masala बनाते हैं। एक एक शेप का एक एक तरह का मिक्सचर है। ये जो मैं जो दे रहा हूँ ये मेरा इतना साल का जो एक्सपीरियंस से मैं देखा, ये मुझे बेस्ट लगा, ये मैं दे रहा हूँ। इस पर आप कुछ spices को ऐड कर सकते हैं, कुछ spice को आप रिमूव कर सकते हैं, क्वांटिटी भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर ये मेरा नॉलेज में बेस्ट है, इसीलिए मैं ये दे रहा हूँ। ये जो है ये रेगुलर है, यानी रेगुलर बेसिस में आप यूज कर सकते हैं, हर चीज़ में थोड़ा थोड़ा डाल सकते हैं। एक्सपीरियंस शेफ लोग जब खाना बनाते हैं, जो डिश बनाते हैं उस डिश का हिसाब से garam masala बनाते हैं कि कोई माइल्ड डिश के लिए माइल्ड बनाते हैं, कोई स्ट्रॉन्ग डिश के लिए रेड मीट के लिए या हॉट डिश के लिए वो स्ट्रॉन्ग वाला garam masala यूज करते हैं। ये आप पर है, आपको कैसा फ्लेवर पसंद है आप ऐसा कर सकते हैं। मैं एक garam masala में जो भी यूज किया उसका मेडिसिनल प्रॉपर्टी भी मैं लिख के बता रहा हूँ, आप इसे ध्यान दीजिए और इसे पढ़ के देखिए। जैसे कि धनिया कोलेस्ट्रॉल के लिए बहुत अच्छा काम करता है, यानी बैड कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो कम कर देता है। ये है आपका कार्डमम, यानी ग्रीन कार्डमम, ये छोटी इलायची, इसमें बहुत ही औषधि गुण है, मेडिसिनल प्रॉपर्टी का बहुत अच्छा है। ये डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत अच्छा काम करता है। स्टमक में जो गैस होता है, ब्लोटिंग होता है, वो ये निकाल देता है। इसमें एंटी माइक्रोबायल प्रॉपर्टी होता है जो आपको बहुत तरह का बीमारी से लड़ने के लिए ताकत देता है। ये आपका आर्थराइटिस के लिए भी बहुत काम करता है। इसी तरह का हर spice में कुछ ना कुछ औषधि गुण है। ये है ब्लैक कार्डमम, यानी काली इलायची या मोटी इलायची भी बोलते हैं, बड़ा इलायची भी बोलते हैं। ग्रीन कार्डमम से ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी इसमें होता है, ये आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा यूज होता है। इसमें रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो बीमारी होता है, खास करके ब्रोंकाइटिस, एजमा, इस तरह का बीमारी में ये बहुत अच्छा काम आता है। ये कैंसर का भी प्रिवेंशन है। ये spice होल भी यूज होता है और इसको पाउडर बना के भी यूज करते हैं। होल spice यूज करने का तरीका डिफरेंट डिफरेंट होता है, एक एक डिश में एक एक तरह का यूज किया जाता है। इसका पाउडर भी हम बनाते हैं दो तरह का, एक थोड़ा क्रश टाइप का होता है, मोटा पाउडर होता है, एक बहुत फाइन पाउडर होता है। अगर आप फाइन पाउडर बनाते हैं तो उसको यूज़ करने का तरीका अलग होता है और क्रश वाला अलग होता है। जैसे कि खास करके कुछ kebab डिश में, सूखा टाइप का डिश में आप अगर क्रश garam masala देते हैं तो वो थोड़ा पहला देना पड़ेगा, यानी खाना कुकिंग ख़त्म होने का तीन चार मिनट पहले दें ताकि वो अच्छा से एब्जॉर्ब हो जाए। और अगर फाइन पाउडर है, आप खाना कंप्लीट करने का एक दो मिनट पहले उसको डाल के मिला के फिर आप थोड़ा कवर करके एक या दो मिनट में आप उतार लें तो उसका फ्लेवर रहेगा। अगर ज़्यादा देर तक इसको पाउडर दे के पकाएंगे तो फिर इनका फ्लेवर निकल जाएगा। अच्छा शेफ़ बनने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए कि हर spice को आप पहचानें, उनका जो टेस्ट है उसको आप जानें कैसे और कैसे यूज़ किया जाता है और कितना क्वांटिटी में यूज़ किया जाता है, ये बहुत ज़रूरी है। आप अगर शेफ़ हैं, मैं रिक्वेस्ट करूँगा सबसे पहले आप मसालों को पहचानें, कौन spice का क्या टेस्ट है, कौन स्ट्रॉन्ग है, कौन माइल्ड है, ये पहचानें और इसका यूजेस आप जानें। यूजेस का मतलब ये spice कैसे यूज करना है, कब यूज करना है। बहुत सारे शेफ़ को मैं देखा जो नए नए शेफ़ बने वो देखे इनका सही इस्तेमाल नहीं जानते हैं। कोई garam masala का पाउडर को पहले ही दे देते हैं तो वो दस पंद्रह बीस मिनट तक कुकिंग होते होते बाद में उसका कुछ भी नहीं बचता। तो इससे आप बचे, आप कोशिश करें इसका सही इस्तेमाल सीखें। ये नटमेग है यानी जायफल। जायफल बहुत कम क्वांटिटी में हम खाना में यूज करते हैं। ये मीट को बहुत सॉफ्ट कर देता है और इसका बहुत स्ट्रॉन्ग टेस्ट होता है। ये कभी भी आप ज़्यादा मत डालें, ये बहुत कम डालें। इसको हम लोग पाउडर बना के भी दे सकते हैं अलग से, या तो अलग से हम ग्रेट करके भी, फाइन ग्रेट करके भी खाना में हम इसको यूज कर सकते हैं। आप मेरे चैनल का दूसरा Video देखने के लिए सिंपली गूगल में या यूट्यूब में सर्च करें chef, C H E F, chef H R Khan, आपको वहाँ सारा इंफॉर्मेटिव Video मिलेगा। मेरा चैनल में आप देख पाएंगे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से कैसे खाना बनाते हैं, फूड एंड हाइजीन कैसे मेंटेन करते हैं, फूड सेफ्टी कैसे मेंटेन करते हैं, फॉरेन में आप कम खर्च में कैसे जॉब पाओगे, या तो आप नए अगर फूड बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप कैसे स्टार्ट करेंगे। इसी तरह का बहुत सारे Video मैंने बनाया। मैं लंदन में रहता हूँ, लंदन में ही मोस्टली काम करता हूँ, लेकिन सारा वर्ल्ड का बहुत सारा जगह मैं टूर करता रहता हूँ काम का सिलसिले में या ऐसी अपना पर्सनल टूर, और वो सारा टूर का मैं जो एक्सपीरियंस वो भी आपको शेयर करता हूँ इस चैनल के ज़रिए। आप कोशिश करें मेरे चैनल के सारे Video देखने के लिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। spice का बारे में या खाना बनाने का बारे में, बहुत सारा कंट्री के बारे में आपको एक अच्छा नॉलेज मिलेगा, अच्छा जानकारी मिलेगा। इसीलिए आप मेरे सारे Video देखें, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि मेरे Video वो भी देख पाएँ। और आपको और किसी तरह का Video चाहिए तो आप मुझे रिक्वेस्ट कीजिए, मैं कोशिश करूँगा आपका रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए।
अभी मैं केरला गया, केरला में spice गार्डन में गया, spice गार्डन विजिट किया। वहाँ बहुत सारे spice गार्डन है जो spice उगाते हैं, वो गया। नेक्स्ट मेरा वो भी Video आएगा, उसको आप ज़रूर देखें, उससे आपको बहुत अच्छा जानकारी मिलेगा। ये तेज पत्ता है, bay leaf. Bay leaf almost Indian food का हर खाना में हम लोग यूज करते हैं। ये बहुत चीप है, बहुत मतलब कम दाम वाला चीज़ है। बे लीफ में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होता है, यानी इसको हम लोग पेस्ट बना के जॉइंट पेन में लगाते हैं या आर्थराइटिस में लगाते हैं, तो ये बहुत अच्छा काम देता है। ये बे लीफ तेज पत्ता कोलेस्ट्रॉल का भी बहुत अच्छा काम करता है, यानी हार्ट हेल्थ को ये इम्प्रूव करता है। ये आ गया अभी ब्लैक पेपर यानी पेपर कॉर्न। ये है किंग ऑफ spice. ये दुनिया का हर तरह का कुजिन में ये यूज होता है, दुनिया में बहुत ज़्यादा यूज होता है और ये एक चलता फिरता मेडिसिन है। आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। ठंडा लगने से या कफ होने से इसको हनी का साथ इसको हम लोग खाते थे बचपन में। हमारा दादी माँ भी इसका बहुत इस्तेमाल करती थी। ठंडा लगने से इसका पाउडर बना के इसको हनी का साथ हम लोग को चटा देती थी तो बहुत अच्छा हो जाता था। इसका मेडिसिनल प्रॉपर्टी बहुत है, ये बोले तो एक मेडिसिन ही है। ये मेरा रेसिपी है, इसको आप फॉलो करें और बनाएं। जनरल यूज़ के लिए ये garam masala बहुत अच्छा है और मैं तो पहले ही बोल चुका हूँ, आप अपना हिसाब से भी बना सकते हैं। इसका मैं इंस्ट्रक्शन भी दिया। इसको लाइटली टोस्ट करके थोड़ा ठंडा करके पाउडर बना के रख दें। एक मोटा पाउडर और एक फाइन पाउडर भी बना के रख सकते हैं, दो तरह का यूज करने के लिए। कोई भी masala पाउडर जब आप बनाएंगे कम क्वांटिटी में बनाइए, क्योंकि पाउडर बनाने का बाद ज़्यादा दिन स्टोर करने से उसका फ्लेवर थोड़ा कम हो जाता है। इसीलिए हमेशा कोशिश कीजिए कम क्वांटिटी में बनाएं और वो दो तीन हफ्ता का अंदर अंदर वो ख़त्म हो जाए। ये बहुत सारा खाना में यूज होता है। आप इसे ट्राई करें हमारा masala और आपको कैसा लगा ये हमें बताएं। आप हमारा सारा Video सर्च करके गूगल में या यूट्यूब में ज़रूर देखें और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और आप बताएं हमारा Video आपको कैसा लगता है। आपको और भी किसी तरह का Video अगर चाहिए तो वो भी हमें ज़रूर बताना। Thank you for watching, subscribe and share my video. अपना ख्याल रखें और मेरा दूसरा Video का इंतज़ार करें।